Welcome to news Baba YouTube channel. यहाँ हम बात करने वाले हैं आरआरबी की एनटीपीसी और आरआरबी ग्रुप डी की जो भर्ती है उसके बारे में बात करने वाले हैं कि इनकी परीक्षा कब होने वाली है। जी दोस्तों, सौ परसेंट विश्वसनीय, सटीक एवं सत्य सूचना के साथ में NewsBABA लेकर आया है आरआरबी एनटीपीसी और आरआरबी ग्रुप डी के बारे में। जी हाँ दोस्तों, लास्ट तक इस वीडियो को जरूर देखें, वीडियो को स्किप ना करें। उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पर नए हो और पहली बार वीडियो पर विजिट किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। यहाँ दोस्तों हम बात कर रहे हैं आरआरबी एनटीपीसी और आरआरबी ग्रुप डी के बारे में। आरआरबी के एनटीपीसी के विभिन्न पदों पर होने वाली भर्ती का इंतजार रेलवे भर्ती बोर्ड की ओर से ली जाने वाली NTPC non technical popular category के विभिन्न पदों की परीक्षा में शामिल होने के लिए लाखों युवाओं को अभी लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। बीते वर्ष ही लाखों की संख्या में एनटीपीसी के विभिन्न पदों के लिए आवेदन किए गए थे, लेकिन लॉकडाउन की वजह से रेलवे भर्ती बोर्ड अब तक परीक्षा संचालित करने वाली एजेंसी का चयन ही नहीं कर सका। आरआरबी प्रयागराज के अफसरों का कहना है कि एजेंसी चयन के बाद ही परीक्षा संबंधित आगे की कार्रवाई होगी। इस बीच कड़ी संख्या में यानी कि बड़ी संख्या में प्रतियोगियों की ओर से आरक्षी दफ्तर पर फ़ोन और ईमेल के माध्यम से परीक्षा तिथि के बारे में जानकारी मांगने का सिलसिला जारी है। अब की आरआरबी ने एजेंसी चयन के लिए बिडिंग प्रक्रिया कराने की तैयारी की, जिससे 22 अप्रैल 2020 तक पूरा होना था। जो 22 अप्रैल 2020 तक पूरा होना था, इसके बाद ही एजेंसी का चयन होता और संबंधित एजेंसी की ओर से ही परीक्षा प्रक्रिया आगे बढ़ाई जाती। लेकिन लॉकडाउन की वजह से आरक्षी आरआरबी ने प्रक्रिया की शुरुआत नहीं की। अब आरक्षी अफसरों की ओर से कहना है कि लॉकडाउन समाप्त होने के बाद ही एजेंसी चयन की प्रक्रिया की जाएगी। बता दें कि रेलवे भर्ती बोर्ड ने एनटीपीसी के विभिन्न पदों के लिए बीते वर्ष आवेदन मांगे थे। देश भर में पच्चीस हजार से ज़्यादा गैर तकनीकी पदों के लिए तकरीबन सवा करोड़ से अधिक आवेदन आए थे। आरआरबी इलाहाबाद में 10 लाख से ज़्यादा आवेदन आए। आरआरबी इलाहाबाद के चेयरमैन आर ए जमाली ने बताया कि लॉकडाउन की वजह से फ़िलहाल एजेंसी का चयन नहीं हो सका है। एजेंसी तय होने की परीक्षा की तिथि घोषित की जाएगी। यानी कि जैसा ही लॉकडाउन लॉकडाउन जो है ख़त्म हो जाता है तो एजेंसी का चयन किया जाएगा, उसके बाद परीक्षा तिथि आपको जो है घोषित की जाएगी। जैसे ही परीक्षा तिथि की कोई भी जानकारी आती है या एजेंसी का चयन होता है तो हम आपको तुरंत वीडियो के माध्यम से अपडेट करा देंगे। प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और साथ में घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। यहाँ दोस्तों I hope आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, साथ में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, घंटी वाले बटन को जरूर दबा ले। तो मिलता है कोई लेटेस्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।